किसी भी सेक्टर में अभी सभी एंडिये की एक्जाम मेरिट में कौलिफाइ कर पाएंगे गया इसके कारण डर्ना नहीं है यू स्ट्रगल फॉर गेट रेडि फॉर एंडिये साथ-साथ बाकि एक्जाम जो हईगी आर्मी ने वियरफोस की उसमें लोकल ट्रेन मुंबई में क तो रश देखके हम डरते हैं क्या तो क्राउड में आपको घुसना है पन्वेल से बैटे तो वाशी तक क्यंबूर तक जगा बन जाती है तो लास्ट कैड़र ने किया कि हमारी पांच्व बैचे मेरी उनका कॉंफिटेंट वही है कि डर नहीं है एक्जाम को फूल माइंड पैनिक नहीं करना है अफोल बहुत शेक्या है कि मेरा यह मैथमेटिक बहुत कच्चा है मेरा फिजिक कच्चा है तर उसमें थोड़ा स्ट्रेस किई और स्ट्रेस मत किई लेकिन लेकिन कॉंफिटेंस लेवल ऐसे बढ़ा ही हमारे कैड़िट मैं परसेंटेज नहीं किसी भी करियर सेक्टर में प्रवेश हो जाना चीए उससे समाधान किसका होगा सबसे समाधान बड़ा पैरेंट्स का आपका क्या है वो लाइफ करियर पात क्या है लाइफ है रोटी है ना आगे जो ट्रेणिंग मिलेगी मिनिमुम आपको आर्मी निवे एरफोस में अभी जो हमारा training module है पहले एक ट्रेट के लिए सब्सक्राइब का एक specialist ट्रेट था chief fire officer क्या ट्रेट था उसके साथ-साथ उन्होंने क्या गिया इवेंट management परेट पीटी होती है ना जो 26 जोनेश के परेट में हमारी cadet थी इस बार याद है हमारे academy की cadet leader थी याद है ना सेम वे उनका है कि जो भी परेट होती है major passing out परेट उसके उनका specialization है तो उसके ओपर ध्यान देना है तो material पढ़ने के बाद कितना समय retain करते आप जो भी अभ्यास करते हैं कितने लोग लिखके देखते राइटिंग स्किल वासलेवर अराम से एकदम confidence यह मुझे पढ़ाए करने के बाद कितने स्टुडेंट उसको लिखके देखते हैं कि ट्रू वान टू टू ट्री फोर फाई सिक्स सेवन एट नाइन टेन बस यह सेग्मेंट ABCD में से सेग्मेंट एक आपका क्या है वो मैं विक्नेस नहीं कहूंगा ओट इस हाथ नहीं तुम्हाला थे लिउन काड़ता आला पाईए लिउन काड़ने मुझे तुम्चा स्पीट कड़ेल अनि तुम्चा मेंबरी मते किती रिटेंशन दाला वो एक तो ऑफसर के लिए यह डिफेंश के लिए वो बहुत ज़बरी है राइटिंग स्किल एंड कम्मिनिकेशन स्किल आपको जो भी लास्टेम हमने तीन गंटा कवर किया है ओपन लॉन में तीन गंटा किया ना तो ऑफसर लेक क्वालिटी सब रटा हुआ है हमारा वे अवे सब्सक्राइब करेंगे हम हमारा में आपका मेरा सभी का पोशिय का कि हमारे कैड़ेट्स तो कि आप डेराडून दिल्ली पोटा बहुत चे अकेडमिय भारत में उनकी रेट लिस्ट देखिये कि जो मंतली या इयरली फी है लेकिन क्वालिफेंग रेट दी दिखिए अब यहां से डेराडून की नो लाग दस लाग फी भरना थोड़ा संभव नहीं ना पैरेंट्स के लिए लेट इस प्रैक्टिकल जो सच्चा ही है सच्चा ही है तो हमारा एकॉनमिकल एफोर्डेबल एक्सेप्टेबल हमारे लिए पैरेंट्स के लिए जो हमारे बजेट में बाटता वही एकेडमियम लेकिन टाकाओ मधूं टिकाओ वेस्टू वेल्ट कि जो मिनियूम अमोंट में हमारे दी परफॉस होता है वो ध्यान रखना है कि हमें क्वालिफाय होके ही रहना है यह सेल सब्सक्राइब तक कॉंपिटन रखिए यार उसका मैथ बहुत अच्छा है उसका इंगलीज बहुत अच्छा है उसका फिजिक्स बहुत अच्छा है आशा इस दूइंग वेरी वेल इन केमेस्ट्री कोई कंपेरेजन नी करना है मुझे भी सभी विश्व में पर्फेक्ट ह होना है और मैं करके रहूंगा ठीक है तो बी कॉंपिटन बी कॉंपिटिटुटुटुटु सेल्फ कोई शंका है इसमें इनी क्वेस्टिन फॉम योर साइड कोई शंका नहीं फिर मैं छोटा सा एक सम दोंगा वो सौल करना पड़ेगा तो मैथेमेटिक्स में पर्फेक्श सब णहीं ने देखा या उन्होंने देखा तो मेनी पबल्ग स्कूल के जिनकी साल्दी विच्छ से पांच लाख है न्यू मुंबई में मुंबई में पबली क्स जोल के ग्यारवी- configure चेरशे पांच लाख पर यह तो इसे मत्शे वाहां आयते हर का काड लिया and they वान्ट विजीट, वान्ट जॉइन उस, नवी के थे, दसवी के थे, ग्यारवी के, बारवी के, अब सोचे कि उनके पैरेंट्स के पगार कितना होगा, जो आठवी, नवी, दसवी, ग्यारवी, बारवी, पांच लाग खर्चा कर रहे हैं, वैसे भी स्टुडेंट अपने पा को कि हम